नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, भाई बड़ा ही बेसिक सा सवाल है, काफ़ी कस्टमर्स ने पूछा है, लेकिन ये वीडियो मैं पहले भी बहुत बार बना चुका हूँ जब हमने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि सोलर पैनल हमें कौन सा लगवाना चाहिए। कौन से का मतलब है कि हमें सोलर सिस्टम जो लगवाना है वो हमें OFF-GRID सोलर सिस्टम लगवाना चाहिए या फिर ON-GRID हमारे लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, या फिर हमें Hybrid की तरफ जाना चाहिए। और अभी इसमें एक नई कैटेगरी और ऐड हो चुकी है जिसको हम कहते हैं बैटरी लेस। तो हमें kon sa solar system लगवाना चाहिए, यानी कि आपके लिए kon sa solar system सही रहेगा, तो आज इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। तो मैं Sangram Singh S S product knowledge YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जानते हैं इसके बारे में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए, बात हो रही है सोलर पैनल सिस्टम की। भाई हम सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं, लेकिन हमें सोलर पैनल कौन सा लगवाना चाहिए? भाई हमें हमारे लिए OFF-GRID सही रहेगा या ON-GRID सही रहेगा, या अगर हम Hybrid में जाएं, या फिर जो बैटरीलेस कैटेगरी है वो हमारे लिए बेहतर रहेगा। तो हम इस चीज़ को बड़े ध्यान से जानेंगे और बड़े ध्यान से वीडियो को देखना, पूरी वीडियो देखना। पहले हम बात करेंगे इलेक्ट्रिसिटी की, क्योंकि हमारा जो सोलर का जो सिस्टम टाइप है, भाई ON-GRID, OFF-GRID, Hybrid, वो टाइप हमारा डिपेंड करता है इलेक्ट्रिसिटी पर कि हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी कितनी है। तो उसमें मैं आपको एक आइडिया देता हूं कि अगर आपके पास 20 घंटे से ऊपर इलेक्ट्रिसिटी है, भाई आपके एरिया में बिजली बहुत अच्छी रहती है, 20 घंटे तो रहती रहती है कम से कम, 22 भी रहती है, कई बार 24 घंटे, जैसे शहरों में मोस्टली ये केस है। तो शहरों में जहां पर बिजली बहुत बढ़िया है, 20 घंटे से ऊपर की बिजली है, तो वहां आपके लिए सबसे बढ़िया ऑप्शन है ON-GRID सोलर सिस्टम का, क्योंकि आपके पास इलेक्ट्रिसिटी की कोई कमी नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी आपके पास भरपूर मात्रा में है। आपकी जो मेन प्रॉब्लम है, आपकी जो मेन प्रॉब्लम है वो है इलेक्ट्रिसिटी बिल। उसमें हम एग्जांपल लेते हैं, जैसे शहरी क्षेत्र है या फिर जो भी हमारी इंडस्ट्रीज है। अब इंडस्ट्रीज क्या है, इंडस्ट्रीज में सबके पास अपनी इलेक्ट्रिसिटी होती है। जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं उनके पास तो अलग लाइन होती है, इंडस्ट्रियल लाइन। तो उस इंडस्ट्रियल लाइन में क्या होता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी चौबीसों घंटे रहती है। अगर उसमें कोई कट भी होता है एक घंटे का, डेढ़ घंटे का, तो वो पहले इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि भाई इस टाइम से इस टाइम तक आपका बिजली कट रहेगा। अभी तो जहाँ पर लाइट बहुत अच्छी है, इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छी है, वहाँ पर सभी जगह ऐसा ही है कि पहले ही बता देते हैं भाई इतने टाइम तक कट है बिजली का। तो कहने का मतलब है जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छी है, भरपूर मात्रा में है, उसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है, तो आपको उसमें बिल्कुल श्योरली जाना चाहिए ON-GRID सोलर सिस्टम में, क्योंकि ON-GRID सोलर सिस्टम ही एक ऐसा सिस्टम है जो आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल को सेव कर सकता है। ON-GRID सोलर सिस्टम का काम क्या है कि वो जो भी आपका सोलर आपको यूनिट बना के देगा, वो उसमें जो भी आपकी एक्स्ट्रा यूनिट होगी, पहले थोड़ा सा हम ON-GRID को समझ लेते हैं। ON-GRID पैनल आपने छत पर लगा दिया, उसके साथ आपने ग्रिड कनेक्टेड इन्वर्टर अटैच कर दिया, उसकी जो नेट मीटरिंग आएगी वो भी अलग मीटर आएगा, जो ये आम मीटर होता है इससे अलग होता है। तो ये तीनों चीज़ उसमें मेनली होती है। तो सोलर जो भी आपकी यूनिट बनाएगा, मान लीजिए सोलर आपका 20 यूनिट बना रहा है और आप यूज कर रहे हो 15 यूनिट घर में, तो 5 यूनिट आपकी एक्सपोर्ट होती रहेंगी, ग्रिड को जाती रहेंगी, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में आपकी डिपॉजिट होती रहेंगी। जैसे ही आपकी यूनिट कंजप्शन हो गई 25, सोलर आपकी बना रहा है 20, तो वो आपकी जो इन्वर्टर क्या करेगा, आपको जो 5 यूनिट जो एक्स्ट्रा है वो आपको ग्रिड से लेके देगा। तो ये प्रोसेस होता है एक्चुअल में ON-GRID सोलर सिस्टम का। तो बिल अगर बचाना है, अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बहुत बढ़िया है, तो आपको ON-GRID सोलर सिस्टम में जाना चाहिए। भाई अब हम बात करेंगे OFF-GRID सोलर सिस्टम की। अब देखिए OFF-GRID सोलर सिस्टम मेनली वहां यूज होता है जहां पर बिजली की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, कि बिजली का यही नहीं पता कि ये 5 घंटे रहती है, 6 घंटे रहती है, 8 घंटे रहती है, तो वहां यानी कि लाइट कट बहुत ज़्यादा है या फिर बिजली इतनी नहीं है। क्योंकि हमने कई जगह देखा है, जैसे हमारे पास फ़ोन आते हैं कि सर हमारे यहाँ दिन में बिजली नहीं रहती लेकिन रात को हमारी बिजली रहती है, तो उस केस में, या फिर ये नहीं पता कि यहाँ तो बिजली केवल 8 से 10 घंटे रहती है, थोड़ी दिन में रहती है, थोड़ी रात को रहती है, तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में आपको OFF-GRID सोलर सिस्टम पर ही जाना है, क्योंकि OFF-GRID सोलर सिस्टम ही एक ऐसा सिस्टम है जो आपको बिजली बनाकर भी देगा, साथ ही साथ आपकी एक स्टोरेज भी रखेगा। क्योंकि ON-GRID सोलर सिस्टम का एक ड्रॉबैक है कि जैसे ही आपका ग्रिड चला गया तो ON-GRID सोलर सिस्टम को आप घर में यूज नहीं कर सकते। लेकिन OFF-GRID सोलर सिस्टम में क्या है, जिसमें आप बैटरी भी इस्तेमाल करते हो, जैसे ही ग्रिड चला गया, इलेक्ट्रिसिटी आपके पास नहीं है, तो वो सोलर आपका फिर भी एनर्जी देता रहेगा, क्योंकि आपके पास बैटरी बैंक लगा है और उसके लिए आपके पास सोलर पीसीयू भी रखा हुआ है। तो OFF-GRID सोलर सिस्टम को वहां आपको लगाना है जहां पे इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम है, साथ ही साथ आपको बैकअप भी चाहिए, क्योंकि बैकअप आपको रखना पड़ेगा क्योंकि आपके पास इलेक्ट्रिसिटी कम है। तो OFF-GRID सोलर सिस्टम में वहां जाने का आपका फायदा है। तो ये तो हो गई OFF-GRID सोलर सिस्टम की बात। अब इसका एक हम मिड पॉइंट ले लेते हैं, भाई जहां पर 10 घंटे से कम बिजली है वहां तो OFF-GRID में जाना ही जाना है, लेकिन जहां पर बिजली 16-17 घंटे के आसपास है वहां पर हमें किस केस में जाना चाहिए। देखिए वहां पर आप डिपेंड करता है कि ज्यादा गैप दिन में है या रात में है, क्योंकि अगर दिन में बहुत ज्यादा गैप है, मान लीजिए 18 घंटे 16 घंटे आपकी लाइट है, 16 घंटे में से 8 घंटे आपके पास बिजली नहीं है और वही 8 घंटे दिन के हैं, तो अगर वो दिन के आपके 8 घंटे हैं तो आपको कोई फायदा नहीं है ON-GRID में जाने का, क्योंकि ON-GRID तभी काम करेगा जब आपके पास इलेक्ट्रिसिटी होगी। अब मान लीजिए रात को आपके पास इलेक्ट्रिसिटी है, रात को आपके पास सोलर नहीं है, दिन में आपके पास सोलर है लेकिन इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो आपको ON-GRID सोलर सिस्टम में तो जाने का कोई फायदा ही नहीं है उसमें। तो इसमें अगर आप Hybrid में भी जाएं, जो तीसरे सिस्टम की हम बात कर रहे हैं, अब Hybrid में भी ये कंडीशन है कि ज़्यादा जो बिजली है वो दिन में रहनी चाहिए, क्योंकि Hybrid का भी आपको तभी फायदा होगा, क्योंकि Hybrid क्या है, OFF-GRID और ON-GRID दोनों का मिक्स है। यानी कि ON-GRID solar system ही है, हम ये कह सकते हैं ON-GRID solar system ही है, लेकिन उसमें जो इन्वर्टर आता है ग्रिड कनेक्टेड इन्वर्टर, उसके साथ आप बैटरी अटैच कर सकते हो। तो ये एक डिफरेंस होता है Hybrid में, ON-GRID में और OFF-GRID में। यानी कि OFF-GRID और ON-GRID को अगर मिला दें तो दोनों का कंबाइंड है हमारा Hybrid solar system. अब Hybrid solar system का वहां फायदा है जहां पर आपके पास दिन में बहुत अच्छी बिजली है, मतलब ये कंडीशन है कि कम से कम दिन में आठ घंटे लाइट आपके पास होनी चाहिए। भाई अगर लाइट आपकी सुबह नौ से और शाम के पाँच तक है तो ये बहुत ही सही है आपके लिए। उसमें आप Hybrid solar system में जा सकते हैं, क्योंकि वहां पे आपको बैटरी बैंक की भी आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि बिजली कट भी है, और वहां पर आपको बिल भी आपके लिए अगर समस्या खड़ी कर रहा है तो ON-GRID का आपको कुछ ना कुछ उसमें फायदा रहेगा। तो वहां आप Hybrid solar system में जा सकते हैं जहां पर बिजली लगभग सोलह घंटे है और दिन में मोस्टली ज़्यादा रहती है, तो उस केस में आप Hybrid solar system में जाएं। अब आते हैं इसमें लास्ट केस के बारे में। लास्ट केस हमारा बचता है बैटरी लेस सिस्टम। भाई बैटरी लेस सिस्टम अभी नया ही आया है मार्केट में, वैसे चाइना में तो बहुत पहले से चला हुआ है, लेकिन हमारे भारत में अभी नया सिस्टम आया है। बैटरी लेस सिस्टम क्या है कि जिसमें ना तो आपको ON-GRID सोलर लेना है, यानी कि आपको कोई गवर्नमेंट से अप्रूवल नहीं लेनी, नेट मीटरिंग नहीं लेनी, ना ही आपको OFF-GRID यानी कि उसमें बैटरी भी आपको नहीं लगानी, ना ही वो Hybrid है, वो हम Hybrid भी नहीं कह सकते क्योंकि ON-GRID और OFF-GRID का कोई मिक्सचर नहीं है। तो ये इसको हमने एक नाम दिया है बैटरी लेस सोलर सिस्टम का। बैटरी लेस सोलर सिस्टम में क्या है कि आपको केवल सोलर पैनल लगाने हैं, सोलर पैनल से जो एनर्जी आएगी उसको लगाना है आपको एक battery less inverter, battery less inverter से आपको होम अप्लायंसेज यूज कर लेनी है। अब बैटरी लेस सिस्टम हमें कहाँ लगाना चाहिए? बैटरी लेस सिस्टम का वहां फायदा है जहां आपके पास दिन में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, लेकिन आपके पास रात में इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए। अगर मान लीजिए आपके पास रात में भी नहीं है, दिन में भी नहीं है, तो वहां तो आपको OFF-GRID पे जाना पड़ेगा। जहां पे आपकी दिन में बहुत बढ़िया रहती है, रात में थोड़ी कम रहती है, तो वहां पे आप OFF-GRID भी जा सकते हो, Hybrid में भी जा सकते हो। जहां आपकी इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छी है वहां आप ON-GRID में जाओ, सिंपल सी बात है। लेकिन जहां ये प्रॉब्लम है, या फिर इसमें एक दूसरा ऑप्शन क्या है, अभी जैसे सरकार ने जो सोलर पैनल जो इंस्टॉल किए हैं, जो सोलर पंप इंस्टॉल किए हैं सरकार ने, तो जो सोलर पंप अभी जो खेत में है, खेत में इतना यूज नहीं है सोलर सिस्टम का, क्योंकि मान लीजिए पानी का हर एक फसल का अपना एक चक्र है कि वो एक महीने में, दो महीने में कोई फसल है जिसमें लगातार पानी देना है, लेकिन मोस्टली वो सिस्टम यूज नहीं होता मोस्टली केसेस में। तो उस केस में क्या है, वहां आपका कामयाब हो रहा है बैटरी लेस इन्वर्टर, जिससे आप उस सोलर सिस्टम को जो सोलर पंप पर लगा हुआ है उसको आप अपने घर के लिए भी यूज कर सको। तो जो बैटरी लेस सिस्टम है, बैटरी लेस सिस्टम का एक पॉइंट तो ये है कि सोलर पंप वाला जो प्रोजेक्ट आप उसको यूज कर लो। दूसरा है जहां पर आपके पास रात में इलेक्ट्रिसिटी है, रात में इलेक्ट्रिसिटी की आपके पास कोई कमी नहीं है, लेकिन आपके पास दिन में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो वहाँ आप बैटरी लेस में जा सकते हो, क्योंकि बैटरी लेस में क्या है, ना तो आपका बैटरी का खर्च है, ना ही उसमें आपका नेट मीटरिंग का खर्च है, आपको कोई अप्रूवल नहीं लेनी, कोई Hybrid SOLAR system नहीं रखना, आपको केवल सोलर पैनल लगाना है, बीच में बैटरी लेस इन्वर्टर लगाना है और अपनी होम अप्लायंसेज चला लेनी है। साथ ही साथ ना ही आप किसी पर डिपेंड हो, जैसे ON-GRID है, ON-GRID में अगर बिजली नहीं है तब भी आपका नहीं चलेगा, Hybrid में अगर बिजली नहीं है लेकिन वहां पर बैटरी का खर्च है आपका, लेकिन इसमें कोई बैटरी का भी खर्च नहीं है आपका। तो बैटरी लेस सिस्टम आप वहां जाएं जहां पे दिन में आपके पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है लेकिन रात में आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बहुत है। तो भाई ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना कि एक्चुअल में कौन सा सोलर सिस्टम किसके लिए सही है। तो आप अपने हिसाब से देख लेना आपके एरिया में कैसी इलेक्ट्रिसिटी है, तो आपके लिए कौन सा सोलर सिस्टम बेहतर रहेगा। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट getpowersolution.com पर जा सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। इससे संबंधित अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।